चुका था ये भी अब सिरफ 14 पॉइंट उपर है बैंक दबाफ बना रहे हैं और बैंक निफ्टी आपके लिए लेकर आएंगे जहांपर 43 अंको की गिरावट देखने को मिल रही है ये एक प्रेशर पॉइंट है मार्केट के ले हमाए साथ राहूल अरोरा अविराश कुरक् एक वरी क्विक टेक राहूल आप से वल्लिटी है और शायद बजट हर बजट में हम देखने वल्लिटी देखने को मिलती है आपका बड़ा टेक अवे क्या है एक निवेशक के तौर पर और एक अडवाइसर के तौर पर देखें ये दो तरफ से देख सकते हैं अगर आप भ सब्सक्राइब का नाम सुनके इतनी जोर से आ नहीं भरी होगी जब क्योंकि अगर वो क्लॉस नहीं होता तो काफी हद तक गिरावत मिल सकती थी बड़ा इंक कि ये बजट देखने के बाद मेरा पहला रियक्शन जो था कि ये शुड बड़ा एक्शन जो था कि ये शुड इसने मार्केट प्रोग्रेसिव के लिए कुछ नहीं है क्योंकि हमारे बिजनस के लिए अच्छली ये नेगटिव है फॉर दो ब्रोकिंग बिजनस बिकार नॉट जो जुटाने वाला ये बजट है इन फ़क्ट बजट में जो भी फाइन प्रिंट है उसके और ही सुना चाहता है और इसी पर लक्षमन रॉय बात कर रहे हैं डीए सेक्रेटरी सुभाष चंद्रगर्ग से सीधे वहीं चलते हैं हमारे साथ बाचित करने के लिए है आर्थिक मामलो के सचिप गर्ग सारब का स्वागत है सेनवी सी आवाज में कई सारी मुद्दों पर चर्चा आप तक हो चुकी है बजट पेश होने के बाद लेकिन हमारे दरशक एक महत्पुट पॉलिसी जिसकी गोशना की सरकार ने उसका लंबे समय संजार कर रहे थे वो था गोल्ड पॉलिसी को लेकित जो रेगिलेटेड हो उनकी स्थापना की जाएगी और तीसरा यह जो गोल्ड मॉनिटाइजेशन स्कीम है उसको रिवैम करके एक सिंपल स्ट्रीम लाइन गोल्ड डेपॉजिट अकाउंट के सुविधा देने के बारे में सरकार विचार करेगी जो यह देश में गोल्ड अब इन पे विस्तार से बाचीत करके सभी संबंदित लोगों से तीन जो मुद्धा बताया से उसमें गोल्ड पॉलिसी पर मैं आऊंगा सबसे पहले बाकी दोनों पर भी आऊंगा गोल्ड पॉलिसी का मतलब यह हुआ कि इंपोर्ट डूटी जी इन सब को रेशनलाइज कर दें जरुवत के हिसाब से उसमें फिर वदल ना करें बलकि एक पॉलिसी रहे जो यह बताए कि हां इंपोर्ट डूटी इतनी रहेगी जी एश्टी के तह इतना रेट लेगा कुछ इस तरह की बात है पॉलिसी का हिस्सा होंगी इस सारी बात पॉ हमारा हिंदुस्तान गोल्ड काफी कंस्यूम करता है फिर गोल्ड का स्टैंडराइज़ेशन डेश में नहीं है अभी कम है बहुत सारा गोल्ड अन्परड़क्टिवली स्टोर्ड होके रह जाता है गोल्ड की फाइनेशलाइज़ेशन बहुत कम है गोल्ड को ट्रेड करने क स्विधा अभी कम हैं, गोल्ड के लिए अच्छे एक्सचेंज नहीं हैं, गोल्ड का स्टेंडराइडेशन अभी कम हैं, तो इन सब चीज़ों वो देखते हुए, जिस तरह से और दूसरे मार्केट को रेगिलेट करके, डवलप करके आप उस असेट क्लास को बहतर बनाते हैं उसी तरह से गोल्ड के बारे में पॉलिसी होगा, इस पूरी गोल्ड सेग्मेंट में एक जो सबसे बड़ी बात है, जो सरकार को भी करे वर खटकती है, समिद दंशील बिल्कुल चलिए, तो ये चर्चा हो रही है, विस्तार से हम आपको सुनाएंगे, लेकिन गोल्ड पॉलिसी अभी बात करके समझ में या रहा है कि बन रही है, तयार नहीं है, और आगे चलकर फिर इसका पूरी तयार हो जाएगा, तब सामने निकल कर आएगा, लेकिन अब बाद गॉर्मेंट ने रूरल फोकस काफी स्ट्रॉंगली इसमें इंप्लिमेंट किया है, और जो पहले गेस्ट ने काया है, ये अब लॉंग टम इन्वेस्टर्स के लिए डेफिनिली इंजस्टिस है, क्योंकि अगर शॉट टम कैपिटल गेंस 15% है और लॉंग टम गेंस और मुझे लग रहा है कि ये अभी भी एक्विटी आजन असेट क्लास काफी कम लोग हैं जो यहां पर इंवेस्ट करते हैं, तो इसको थोड़ा सा इंसेटिवाइज करने की जरुवत थी, तो ओर रूरल थोड़ा सा डिजपॉइंटिंग है कैपिटल मार्केट से, और और मेरे कहाल से काफी डिमांड ड्राइवर्स है, होफुली अगर ग्राउंड लेवल पर ये प्रोग्राम अच्छी तरह से इंप्लिमेंट होते हैं, तो आपको एक अच्छा मौका मिलेगा रूरल थीम्स पर प्ले करने के लिए, भारत का बजट है, इडिया का नहीं यह जातर एक्सपर्स मानने, बहुत बहुत शुक्रिया, अविनाश जी आपका, राहूल जी आपका, सुनिल सुप्रमिनियम साब, आपका, राकेश बंसल जी आपका धन्यवाद, आज से एनबीसी आवास के साथ जुड़ने के लिए, बादार थोड़ा सा वाल्टाइल होता हुआ, उपिस तरों से दबाव देखने को मिल रहा है, और मिट कैप इंडेक्स प्रेशर में आ गया है, आधा परसेंट नीचे ये कारोबार कर रहा है, इस समय बैंक निफ्टी भी दबाव में, सेंसेस निफ्टी भी बलालो है,